हेलो इन्वेस्टर्स, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बैटरी सेक्टर की एक काफी जानी मानी और एक काफी दिग्गज कंपनी, स्पेसिफिकली बोलूं तो बैटरी सेक्टर की किंग कही जाने वाली Exide Industries के साथ में टोटल में 15 ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ जाते हैं, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है अनूप इंजीनियरिंग लिमिटेड। कंपनी का जो एनएसई कोड है वो है ANUP। आज की ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर के ऊपर में हमें 12% से ज्यादा की तेजी देखने को मिली, जो कि एक ही ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से डेफिनेटली एक काफी बढ़िया मोमेंटम है। अगर कंपनी के शेयर के क्लोजिंग प्राइस की बात करें तो वो 2070 रुपीस का था, और वहीं अगर कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे स्पेशल डिविडेंड और साथ ही साथ में फाइनल डिविडेंड अनाउंस कर दिया है। फाइनल डिविडेंड रहेगा 15 रुपए का और वहीं जो स्पेशल डिविडेंड है वो रहेगा 5 रुपए का। टोटल में 20 रुपीस का डिविडेंड बन जाता है। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 20 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। डिविडेंड वैल्यू हमें अच्छा देखने को मिल जाता है एंड इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है फिलहाल अभी अपकमिंग में है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Privi speciality chemicals limited. Company का जो एनएसई कोड है वो है PRIVISCL। आज की ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर पे हमें काफी बड़ी गिरावट देखने को मिली। लगभग 6% आज के सेशन में कंपनी का शेयर करेक्ट हो गया और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 1201 रुपीस का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 2 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 2 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। हालांकि डिविडेंड वैल्यू काफी ज्यादा कम है, बाकी जो अनाउंसमेंट था मैंने कवर कर दिया। इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट भी फिलहाल अभी अपकमिंग में है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Jammu and Kashmir bank limited. Company का जो एनएसई कोड है वो है J and के बैंक। आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर के ऊपर में हमें 3.5% की गिरावट देखने को मिली, जो कि अपने आप में एक अच्छा खासा करेक्शन है। और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 134 रुपीस का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 2.15 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 2.15 यानी कि दो रुपए पंद्रह पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। और इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। जैसी अनाउंसमेंट्स आ जाएंगे एक्स डेट्स और रिकॉर्ड डेट्स को लेकर के मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा, तो प्लीज आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है रेमंड लिमिटेड। कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है R A Y M O N D. आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर पे अप्रॉक्सीमेटली हमें ढाई परसेंट का करेक्शन देखने को मिला और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था two thousand one hundred and seventy five rupees का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है टेन रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में दस रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा एंड इसको भी देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Kabra extrusion technique limited. Company का जो एनएससी कोड है वो है K A B R A E X T R U. आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर के ऊपर में हमें साढ़े तीन परसेंट से ज्यादा की गिरावट देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था फोर हंड्रेड एंड फाइव रुपीज का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है थ्री पॉइंट फाइव जीरो रुपीज का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में साढ़े तीन रुपए यानी कि तीन रुपए पचास पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा और इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Davangere sugar company limited. Company का जो एनएससी कोड है वो है five four three two six seven. आज के ट्रेडिंग सेशन में ये कंपनी का जो शेयर है पॉइंट फाइव पॉइंट सिक्स परसेंट के एक छोटे से करेक्शन के साथ में क्लोज हुआ एंड जो शेयर का क्लोजिंग प्राइस था नाइन्टी थ्री रुपीज का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में दस शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे दस दस शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड अगेन इस stock split को भी देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है अभी फिलहाल अपकमिंग में है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है new time infrastructure limited. Company का जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का कोड है वो है five three one nine five nine. आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है लगभग साढ़े तीन परसेंट की तेजी हमें दिखाता हुआ देखने को मिला था और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था फिफ्टी फोर रुपीज का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस कर दिया है टू इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको दो शेयर्स एज अ बोनस मिलेंगे। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो तीन शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। अब बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर तीन शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस बोनस को भी देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है फिलहाल अभी अपकमिंग में है। आप लोग जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा because जैसे ही एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट आ जाएगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा।
अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो ये वही बैटरी सेक्टर की जानी मानी और बैटरी सेक्टर की किंग कही जाने वाली Exide Industries है। कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है E X I D E I N D. आज के ट्रेडिंग सेशन में Exide Industries के शेयर के अंदर में हमें डेढ़ परसेंट से ज्यादा की गिरावट देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था फोर हंड्रेड एंड सिक्सटी रुपीज का था। अब Exide Industries की तरफ से एक काफी बड़ी एंड एक बेसिकली पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। यहाँ पे ईटी नाउ करके एक काफी जाना माना बिजनेस एनालिस्ट है and I am damn sure आप लोगों ने ईटी नाउ का नाम तो डेफिनेटली सुना होगा। बेसिकली ईटी नाउ की जो टीम है इसके अंदर काफी ज्यादा जाने माने टेक्निकल एनालिस्ट और रिसर्च एनालिस्ट काम करते हैं। अब ईटी नाउ ने जो है यहाँ पे Exide Industries के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो फोर हंड्रेड एंड एटी एट रुपीस का दिया है। तो लगभग फोर सिक्सटी रुपीस से लेकर के फोर एटी एट रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे ईटी नाउ एक्सपेक्ट करके चल रहा है Exide Industries के शेयर के अंदर में। अब जैसे कि आप देख ही सकते हैं टारगेट हमें काफी छोटा देखने को मिल जाता है, तो बट ऑब्वियस सी बात है आपके लिए एक शॉर्ट टर्म का टारगेट रहने वाला है। तो अगर आप लोग चाहें तो डेफिनेटली Exide Industries के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। अगर आप मिड टर्म से लेकर लॉन्ग टर्म के लिए इस कंपनी के शेयर को परचेस करके रखते हैं तो, तो डेफिनेटली आपको काफी मैसिव रिटर्न्स बनते हुए देखने को मिल सकते हैं। बाकी शॉर्ट टर्म में मार्केट की वॉलेटिलिटी को ध्यान में रखते हुए थोड़ा सा रिस्की ये सेटअप हो सकता है। मैं यही सजेस्ट करूंगा मिड टर्म से लेकर लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करिए शेयर को, आपको काफी अच्छे रिटर्न्स बनते हुए देखने को मिल जाएंगे। बाकी अगर आप चाहें तो ईटी नाउ का रिकमेंडेशन फॉलो कर सकते हैं with the target price of four hundred eighty eight rupees. And जरूर से यहाँ पे Exide Industries के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। एंड इसके अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेज करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेज कर लेना होगा। इस वीडियो के अंदर में इतना ही रखते हैं। यही पंद्रह स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.